नमस्कार बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं अपना कार्यपत्रक नंबर छिहत्तर और दिनांक है एक अक्टूबर 2020। तो हम अक्टूबर के महीने में प्रवेश कर चुके हैं और आज का जो कार्यपत्रक है वो कक्षा छठी से आठवीं के विद्यार्थियों के लिए, और ये बताता है हमें हमारे यातायात के साधनों के विषय में कि उनको किस तरह से चलाया जाता है, उनके लिए किस ईंधन का प्रयोग किया जाता है। तो आइए देखते हैं हमारी वर्कशीट में हमें क्या दिया गया है। रोहन पहली बार शहर अपने चाचा जी के घर आया था। यहाँ उसने सड़कों पर दौड़ती हुई बहुत सी गाड़ियाँ देखी। वह कार से घूमने निकले। तो आपने भी देखी हैं, आप शहर में रहते हैं तो आपने बहुत सारी गाड़ियाँ देखी होंगी और आजकल तो गांव की सड़कों पर भी बहुत सारी गाड़ियाँ दौड़ती हैं। रास्ते में चाचा जी ने गाड़ी रोककर petrol भरवाया। रोहन ने पूछा, चाचा जी petrol कहाँ से आता है? तो चाचा जी ने बताया, petrol एक काले रंग के गाढ़े तेलीय द्रव से मिलता है जिसे PETROLEUM कहते हैं। यह एक प्राकृतिक ईंधन है, इसे कच्चा तेल भी कहा जाता है। यह प्राचीन समय से भी पहले के मृत समुद्री जीवों के विशेष परिस्थितियों में अपघटन से बनता है। तो बच्चों, इसमें बताया गया है कि जो PETROLEUM है वो किस तरह से बनता है। PETROLEUM बहुत ही लंबे समय में बनकर तैयार होता है और ये कच्चे तेल से मिलता है। यह एक प्राकृतिक ईंधन है, यानी कि इसे मानव द्वारा नहीं प्रकृति द्वारा निर्मित किया जाता है। और किस तरह से मिलता है? प्राचीन समय से भी पहले जब पृथ्वी पर जो पेड़ पौधे जानवर मृत हो गए थे, यानी कि मर गए थे, उनके अपघटन से, यानी कि जब वो जमीन की गर्मी से तेलीय अवस्था में बदल जाते हैं तो उनके अपघटन से, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अपघटन, इससे बनता है। तो PETROLEUM से मिट्टी का तेल, petrol, संपीड़ित प्राकृतिक गैस, डीजल, द्रवीकृत PETROLEUM गैस LPG, जो कि घर में खाना बनाने में काम आती है, जैसे अनेक उत्पाद प्राप्त किए जाते हैं। CNG का उपयोग वाहनों में किया जाता है। तो अब आगे देखते हैं कि कौन-कौन से वाहन हैं हमारे। तो आप देखेंगे कि इस चित्र में जो बताया गया है, यहाँ पर ये जो चित्र है इसमें हमें ऑयल के प्रोडक्ट्स के बारे में बताया गया है, यानी कि जो तेल बनता है, जो हमारा प्राकृतिक तेल होता है, कच्चा तेल होता है, उसके ये कुछ हिस्से हैं जिनसे, जिनका कि हम अलग-अलग चीज़ों में प्रयोग करते हैं। तो हमें जो PETROLEUM है उससे क्या-क्या मिलता है? मिट्टी का तेल, petrol, संपीड़ित प्राकृतिक गैस, डीजल, द्रवीकृत PETROLEUM गैस आदि चीज़ें मिलती हैं और उनका प्रयोग इस तरह से होता है। यानी कि बहुत सारी चीज़ों को बनाने में होता है, जैसे कि लिक्विफाइड PETROLEUM गैस है, आप देख सकते हैं ये दूसरे नंबर पर है। Heavy fuel oil, bunker fuel जो है वो हमें यहाँ से प्राप्त हो रहा है। आप देखिए ये वाला हिस्सा जो है वो दिखा रहा है कि हमें किस तरह से प्राप्त होता है। ये लिक्विफाइड PETROLEUM गैस का हिस्सा आप यहाँ पर देख सकते हैं। जेट फ्यूल हमें यहाँ से मिलता है, यानी कि जेट इंजन में जो फ्यूल डाला जाता है वो इस हिस्से से, और डीजल फ्यूल जो है वो कितना प्रोड्यूस होता है, वो दसवें हिस्से के बराबर प्रोड्यूस होता है, और गैसोलीन होती है उन्नीस पॉइंट छः हिस्सा। तो PETROLEUM को बनने में लाखों साल का समय लग जाता है। हमें सोच समझकर petrol का इस्तेमाल करना चाहिए। petrol बचाने के लिए लाल बत्ती पर गाड़ी के इंजन को बंद करना, कम दूरी तय करने के लिए petrol पैदल चलना या साइकिल का उपयोग करना इत्यादि करना चाहिए। यानी कि हमें petrol को बचाने का उपाय ढूंढना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, और हम petrol की जगह CNG का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जो कि हमारे वातावरण को भी प्रदूषित होने से बचाती है। तो अब देखते हैं हमारी जो वर्कशीट है उसमें हमें क्या-क्या प्रश्न दिए गए हैं। तो सबसे पहला जो प्रश्न पूछा गया है वो पूछा गया है CNG तथा LPG का पूरा नाम तथा इनके उपयोग लिखिए। तो आप देखेंगे कि CNG की और LPG की जो फुल फॉर्म है वो यहाँ भी दी गई है। आप देख सकते हैं कि संपीड़ित प्राकृतिक गैस होती है CNG और द्रवीकृत PETROLEUM गैस होती है LPG। इसको हम आगे इस तरह से लिख सकते हैं। CNG है संपीड़ित प्राकृतिक गैस और LPG है लिक्विफाइड PETROLEUM गैस, या इस लिक्विफाइड शब्द को हम लिख सकते हैं द्रवीकृत, जो कि यहाँ आपके उसमें बताया गया है। तो हम यहाँ पर इसको द्रवीकृत भी लिख सकते हैं। तो LPG और CNG और LPG का प्रयोग कहाँ होता है? आपने देखा कि CNG का प्रयोग वाहनों को चलाने में किया जाता है और LPG का प्रयोग खाना बनाने के काम में लिया जाता है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि CNG का प्रयोग वाहन चलाने हेतु किया जाता है। वाहन चलाने के लिए किया जाता है और LPG का प्रयोग खाना बनाने के लिए किया जाता है। तो अब आप आगे देखेंगे कि अगला प्रश्न क्या दिया गया है हमें। हम petrol को कैसे बचा सकते हैं, कुछ उपाय सुझाइए। यानी कि हमें यहाँ कहा गया है कि petrol को बचाने के उपाय सुझाने हैं हमें। तो हम यहाँ देख सकते हैं हम petrol की बचत बेहतर तरीके से कर सकते हैं।
यदि हम सोच समझकर petrol का इस्तेमाल करें, हमें petrol बचाने के लिए लाल बत्ती पर गाड़ी के इंजन को बंद करना, कम दूरी तय करने के लिए पैदल या साइकिल का उपयोग करना चाहिए। साथ ही हम अपने वाहनों में CNG का प्रयोग भी कर सकते हैं। तो ये था हमारा प्रश्न नंबर दो का उत्तर। हम इस प्रकार petrol को बचा सकते हैं। अब देखते हैं अगले प्रश्न में हमसे क्या पूछा गया है। अगले प्रश्न में हमसे पूछा गया है, petrol बचाने के लिए लोगों को जागरूक करने पर एक स्लोगन लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर हमें अपनी क्रिएटिविटी दिखानी है, हमें एक स्लोगन तैयार करना है। तो आइए मिलकर एक स्लोगन तैयार करते हैं और स्लोगन कुछ इस तरह से हम लिख सकते हैं। सोच समझ कर करो इस्तेमाल, petrol बनना नहीं आसान, सदियां लगती इसको बनने में, ख़त्म हुआ तो वक्त लगेगा हमको फिर से उभरने में। यानी कि जो हमने petrol से इतनी सारी प्रगति कर ली है, इतने सारे वाहनों को हम चलाते हैं, उसमें हमें समय लग। तो आइए बच्चों देखते हैं हमारी वर्कशीट में हमारे लिए आगे और क्या दिया गया है। अगला प्रश्न है, यदि पृथ्वी से petrol ख़त्म हो जाए तो क्या होगा? कल्पना कर अपने विचार लिखिए। तो यहाँ पर हमें अपने विचार लिखने हैं। तो आप सोच सकते हैं कि petrol ख़त्म होने से क्या-क्या होगा। एक तो हमें वाहन चलाने के लिए petrol नहीं मिलेगा, तो इसके लिए हमने विचार कुछ अपने लिखे हैं। आइए देखते हैं क्या-क्या हो सकता है। यदि PETROLEUM ख़त्म हो जाता है तो हमारे विश्व में एक अस्थिरता की स्थिति बन सकती है और इससे युद्ध जैसे हालात पैदा हो सकते हैं, क्योंकि जब PETROLEUM नहीं होगा और कम petrol बचेगा तो सभी देश petrol लेना चाहेंगे और उसके दाम भी बढ़ जाएंगे। इससे हमारे यातायात पर बहुत गहरा असर पड़ेगा। विभिन्न देशों में PETROLEUM के निर्यात को लेकर युद्ध तक की स्थिति आ सकती है। गहरे कुओं से बचा हुआ petrol निकालना हमारी आर्थिक स्थिति को बहुत बुरी तरह से प्रभावित कर सकता है। यानी कि जो petrol बचेगा वो बहुत ही गहरे कुओं में होगा या बहुत ही घर, अ, ऐसे इलाकों में होगा जहाँ पर जाना मुश्किल होता है, तो वहाँ से PETROLEUM निकालना हमारी आर्थिक स्थिति को बहुत नुकसान पहुँचाएगा और इससे विश्व निश्चित ही बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा। तो देखा बच्चों आपने कि PETROLEUM अगर हम नहीं बचाएंगे तो हमारी स्थिति किस तरह की हो सकती है। हमारे लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा अपने यातायात के साधनों को चलाना। हालांकि इसके लिए हमारे पास बहुत सारे अन्य रास्ते भी हैं, लेकिन आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा वाहन चलाने में petrol का प्रयोग होता है, तो हमें उसे बचाने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये थी बच्चों आज की वर्कशीट। उम्मीद है कि इस वर्कशीट से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अब हम मिलेंगे नई वर्कशीट के साथ। धन्यवाद।